hathi aur dost ki talash ki kahani. एक हाथी थी, उसका कोई दोस्त नहीं था। हाथी किसी से भी दोस्ती करना चाहती थी। दोस्त की तलाश में हाथी निकल पड़ी और उसे रास्ते में कुछ बंदर दिखाई दिए। हाथी ने उनसे पूछा, क्या वे उससे दोस्ती करेंगे? बंदर हाथी के विशाल शरीर को देखकर डर गए और यह कहते हुए वहाँ से भाग गए कि वह तो पेड़ों पर उछल कूद करते हैं और हाथी ज़मीन पर रहती है, इसीलिए उनमें दोस्ती नहीं हो सकती। आगे चलते हुए हाथी को कुछ पंछी दिखाई दिए। हाथी ने उनसे दोस्ती करने के लिए कहा। पंछी भी हाथी को देखकर डर गए और यह कहते हुए कि वह तो ऊँचे आसमान में उड़ते हैं और हाथी ज़मीन पर रहती है, इसीलिए उनमें दोस्ती नहीं हो सकती। इतना कहकर पंछी भी वहाँ से उड़ गए। आगे चलते हुए हाथी को चूहा दिखाई दिया। हाथी ने चूहे की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। चूहा भी डर गया और यह कहकर वहाँ से भाग गया कि वह तो छोटा सा जीव है, कभी धोखे से हाथी ने उसके ऊपर पैर रख दिया तो उसका क्या होगा। हाथी काफ़ी देर से दोस्त बनाने का प्रयास करती रही, लेकिन अब हाथी थक हार कर तालाब में पानी पीने के लिए चली गई। हाथी को वहाँ पर कुछ मछलियाँ दिखी। हाथी ने मछलियों से भी दोस्ती के लिए कहा, मगर मछलियों ने भी यह कहते हुए मना कर दिया कि वह तो पानी में रहती हैं और हाथी ज़मीन पर, इसीलिए उनमें दोस्ती नहीं हो सकती। हाथी का कोई भी दोस्त नहीं बना, इसीलिए हाथी काफ़ी उदास हो गई। उसी समय जंगल में कहीं से एक खतरनाक शेर आया और उसने जंगल के निर्दोष जानवरों का शिकार करना शुरू कर दिया। शेर के डर से सभी जानवर बहुत भयभीत हो गए थे। तभी हाथी को यह बात पता चला और हाथी ने उस शेर को लड़ाई के लिए चुनौती दी। दोनों में भयानक लड़ाई हुई और हाथी ने शेर को बुरी तरह पराजित कर दिया और हाथी से डरकर शेर उस जंगल से भाग गया। हाथी की बहादुरी देखकर जंगल के सभी जानवर बहुत खुश हुए और सभी ने हाथी से दोस्ती कर ली और उसे अपना मुखिया बना लिया। इस प्रकार हाथी और जंगल के सभी जानवर खूब खेलते और एक दूसरे के साथ मौज मस्ती करते और सुखपूर्वक जंगल में रहने लगे। हम सभी को आपस में मिलकर रहना चाहिए।